Hello and welcome guys, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि इंडिया में लॉंच हो चुका है OPPO F17 स्मार्टफोन जो मिल लागा आपको 18,000 रुपे की शुरुआती कीमत में और आज किस वीडियो में आज हमें से जिस स्मार्टफोन से compare करने वाले हैं वो है Motorola का Moto One Fusion Plus स्मार्टफोन जो मिल लागा आपको 17,000 रुपे की कीमत में तो अगर आप लोग भी यहाँ पर OPPO F17 और Motorola के One Fusion Plus के बीच में confused और doubt से mind में कि आपको इन दुन में से किस की तरफ जाना चाहिए और किस की तरफ नहीं तो यह सारे सवालों के जवाब मिलेंगे आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखने के बाद को कि यहाँ पर मैं दूँगा OPPO F17 और Motorola के Moto One Fusion Plus के बीच में एक full comparison एक detail comparison जिसको देखने के बाद आपके मुएंट से सारे confusion तो clear होंगे ही होंगे आपको यह चीज़ भी पता लग जाएगी कि कौँसा smartphone ऐसा है जो आपके usage के recording best होने वाला है यहां पर जो बहुत कमाल चीज़ है यहां पर इसका display का brightness को कि यह मिलता है 600 nits के साथ में अगर इससे compare करते हैं Motorola के Moto One Fusion Plus से तो यहां पर आपको display की size है वो मिलती है आपको display 6.55 inches के साथ में quality की बात करो तो यह मिलता है full HD plus LCD TFT display के साथ में और यहां यह जो display है यह support करता है SDR 10 को भी तो overall देखा जाए तो यहां पर है full HD plus IPS TFT display है तो मतलब कोई सवाल नहीं उड़ता कि यहां पर quality सबसे पहले matter करती है तो यहां पर देखा जाए display की size भी तो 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 कोई बेकार नहीं है यहां पर तो कोई सवाल उठना ही नीची है की rear camera के मामले में अबिसली भी नट है Motorola का Moto One Fusion Plus smartphone लेकिन अगर हम बात करते हैं इंदरों smartphone के selfie camera की तो यहां पर आपको OPPO के F17 में मिलता है 16 Megapixel की selfie जो आता है water drop notch design में और यहां पर अगर से मैं compare करता हूं Motorola के Moto One Fusion Plus के selfie camera से तो यहां पर भी आपको 16 Megapixel की selfie मिलेगी front facing camera लेकिन यहां पर नो नौच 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 कोई भी नौच नहीं है क्योंकि यहां पर आपको मिलेगा स्मार्टफोन अब अगर हम बात करते हैं इंदुरों स्मार्टफोन के battery comparison की और अगर बात करें यहां पर ओपो के F17 में तो यहां जो बैटरी की capacity है वो मिलेगा आपको 4015 स्मार्फोन के परफोमेंस की और अगर बात करते हैं इन दूरों स्मार्टफोन के परफोमेंस की और अगर बात के जाए प्रोसेसर की तो ओपो के F17 में मिलता है अगर मैं इसे कंपेर करता हूं मोटर लॉक है मोटर वन फिजन प्रोसेसर से तो यहां पर मिलती है को कॉलकम स्नापड्रेगन 730G का प्रोसेसर अक्टाकॉर प्रोसेसर है अटरों ने 618 की GPU मिल जाएगी 2.2 GHz की सब्सक्राइब के साथ में आपको मिल जाएगी और यह बना हुआ है एट नेनोमीटर की टेकनोलोजी के साथ में तो कोई सवाल ही नहीं उड़ता कि यहां पर इन दूरों स्मार्पफून के स्क्यूरिटी और स्लोट की तो ओपो के F17 में जो स्क्यूरिटी है वो मिलेगा याने की बात करता हूँ अगर स्कैनर की तो मिलता है आपको इन डिस्प्ले रिजन यह है कि इन डिस्पे फिंगर्पिंट संसर ऑप्शन इसलिए मिलता है क्यों आपको इन डिस्प्ले आपको मिलता है और इसके पीसे क्या अपको मिल रहा है यही बड़ी बात है अब यह चीज़ आप खुदी डिस्प्ले ज्यादा पसंद आता है अब अगर हम बात करते हैं इन दूरों ही स्मार्टफून की बिल्ड क्वालिटी की तो ओपो के एप संटिर में जो बिल्ड क्वालिटी है वो लेधर बैक से बने हुई डिजान देखने को मिल जाएगी आपको बहुत अच्छी खासी स्लीम स्लीम तो है स्मार्टफून अब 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 दिजान निले गे वहां पर आपको मिल जाएगी बॉक्स अब्र बीजान अगर मैं इसे कंपेर करता हूं यहां पर मोटर लॉक ए वो मोटर वन फिशन प्रस के बिल्ड कौल्टी से तो यहां विल्ड कॉल्टी है वो मिलती है पॉली कार्बने टेशा डैन से कि अबेलング कषे drena 가자 पाइन शबीन, अब चलूकनाällt है तो उएफूं साथ से अरे लेकिन अरफा को म्तुर अपर किई अपनर है केच वायेद का महां वाजर है गलाये फिर्लांद से साथ नंडी वह बचा लिए जिकन हुल्म को हम्तुन तो आपका स्क्रेंच से बचा लिए चाहे है वो जाये कैसे भी बचाओ तो आपका स्पार्डफोन ऐसे भी प्रीमिम लुक देखे या और लुक प्रिमियम इसदे भी है क्पी मोटौला के मोटूला के मोटौलाओन फूजिनप्लस में कोज भी रिफ्लेक्शन वेल्फी है, ऐ यहाँ पे आपको OPPO F17 स्मार्टफोन मिल जाएगा दो वेरिंट के साथ में 6GB RAM 120, 8GB का बेस वेरिंट है 18,000 की कीमत में और 8GB RAM and 128GB का अधर वेरिंट है 20,000 रुपे की कीमत में compare किया जाए अगर इसे Motorola के Moto1 Fusion Plus के pricing से तो यहाँ पे आपको एक ही वेरिंट मिलेगा 6GB RAM 120, 8GB का बेस वेरिंट और आखरी वेरिंट साथे 17,000 रुपे की कीमत में so overall देखा जाए तो यहाँ पे मैंने देदिया है full comparison OPPO F17 and Motorola के Moto1 Fusion Plus स्मार्टफोन के बीच में और मुझे उमीद है कि मैंने जितनी भी चीज़े बताई है अभी तक वीडियो को शुरुवास लेकर आते आते यहाँ तक सब चीज़े आपको समझ में आई हो और क्यों कोई पार्ट किसले विनर है reason wise reason बताया मैंने तो कोई डाउट नहीं होगा मैं जहां तक आशा करता हूँ अब रह गया conclusion का पार्ट वहाँ पे फड़ा फड़ा दिस्कस करते हैं कि कौँसा smartphone equal है कौँसा smartphone better है आप लोगों के लिए यहां पर हम लोग आज करें हमने conclusion के पार्ट में और जैसे कि आप लोगों को पता है मैं वेरेंट को equal करके compare करता हूँ तो यहां पर बेस वेरेंट ही अच्छा है बेस वेरेंट आपको मिल लागा बात करते हैं अगर डिस्प्ले के मामन में तो विनर है आपको ओपो एप 17 बिगास आपको स्मार्फून के साथ में आता है ऐसा प्रोसेसर का बीट करवाना ओपो एप 17 की बसके बात नहीं है बात करता है अगर यहां पर क्यामरा के मामन में इकवल है लेकिन जो एकवल नहीं है वह रेर नहीं है वह रेर क्यामरा 64-megapixel का मिलता है यार मतलब मोटर लोग और फीजन प्लस में ऑपो एफ 17 को ना मतलब इसने अगर चार और गुना कर दिया ना तब भी बराबर निकर प विंग बिंट जंसर है OPPO F17 में और MOTOROLO के MOTOR1 FUSION PLUS में है आपका रियर माउंटेट So overall देखा जाए तो क्या कमपार जाने देखो यहां में को कोई शक नहीं है कोई बात नहीं कहने के लिए कि obviously winner है MOTOROLO का MOTOR1 FUSION PLUS स्मार्फोन reason is that अच्छी बैटरी मिलती है 5000 mAh की अच्छा खासा डिस्पे तो नहीं कहूंगा क्योंकि डिस्पे के मामले में OPPO F17 में रहे लेकिन बैटरी अच्छी है camera अच्छा है performance अच्छा है प्रासेसर अच्छा है build quality अच्छी है और क्या अच्छी है प्राइस भी कम है 500 रुपे कम है बताओ इतने सारी चीज़ों के लिए तो मुझे नहीं लगता कि अगर आपको एक स्लिम के नाम पर या फिर अगर आपको एक ओले डिस्पे का लालर्स देकर अठरा हजार रुपे लिए जा रहे है तो मुझे तो बिल्कुल भी अच्छी ने लिखती तो मैं OPPO F17 को बिल्कुल भी स्मार्टफोन अठरा हजार रुपे कीमट में नहीं साधे सतरा हजार में अच्छा वेरेंट है और खास तो पर अगर में से कंपेर करता हूं OPPO F17 से तो बहुत बहुत ज़दा ही डिसेंट है तो मैं तो फॉस्ट रिकमेंटेशन एंड लास्ट रिकमेंटेशन इस मोटर ल मैसेज कर सकते हो बात रहें यहां पर कि यहां पर अगर आपको वीडियो में शुरूआ से कर अन तक में कुछ भी पसंद आया हो ना तो मतलब लाइक एक लाइक कर देना प्लीज एंड शेर करना सब्सक्राइब करना हमाले चैनल को मिलते एक लिडियो में जय तक लिए